सो गाइस, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप zarchiver एप्लीकेशन यूज़ करते हैं उसके अंदर आपको दिखाता है accessisdenied या फिर कुछ इस तरह से can't use this folder, आपको दोनों में से कोई प्रॉब्लम आ रही है आपके zarchiver के अंदर, तो आपको क्या करना है, आज का सोल्यूशन आपके लिए है। यहाँ पर मैं तीन सोल्यूशन आपको बताऊंगा, उनका अप्लाई करेंगे प्रॉब्लम आपकी हंड्रेड हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगी। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहेगा। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको क्या करना है, वीडियो में एंड तक बने रहिएगा, पूरी डिटेल में बताऊँगा। पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद यहाँ पर आपको zarchiver पर लॉन्ग प्रेस करना है और यहाँ पर ऐप इन्फो का आइकन देखने को मिल रहा है, इस पर क्लिक कर लीजिए। अगर आपके लॉन्ग प्रेस करने के बाद ऐप इन्फो का ऑप्शन नहीं देखने को मिलता तो आप क्या करेंगे, सेटिंग में आ जाइएगा। सेटिंग में आने के बाद आपको स्क्रॉल करना है नीचे, यहाँ पर ऐप्स देखने को मिल रही है, इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद मैनेज ऐप्स पर आइए और यहाँ पर सर्च बार में आपको zarchiver एप्लीकेशन सर्च करनी है। तो आ चुकी है, ओपन करते हैं। आप देख सकते हैं डायरेक्ट उसी पेज पर आ चुके हैं ऐप इन्फो वाले। यहाँ से आपको इसका क्लियर ऑल डेटा कर देना है। यहाँ से क्लियर ऑल डेटा करने के बाद आपको यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आप किसी ब्राउज़र को ओपन कर लीजिए। किसी ब्राउज़र को ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको लिखना है zarchiver, कर लेते हैं एक बार सर्च, zarchiver ओल्ड वर्जन। यहाँ पर बहुत सारी वेबसाइट्स आ चुकी हैं, किसी वेबसाइट को ओपन कर लीजिए और यहाँ पर आप स्क्रॉल करेंगे तो देख सकते हैं बहुत सारे वर्जन्स देखने को मिल रहे हैं। आप जो लेटेस्ट वर्जन आपने डाउनलोड कर रखा होगा उससे नीचे का आप वर्जन कोई भी उठाकर इंस्टॉल कर लीजिएगा। ये काम सिर्फ आपको करना होगा, पुराना वर्जन डाउनलोड कर लेना है। जैसे आप पुराना वर्जन इंस्टॉल कर लेंगे तो आप देखेंगे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आप क्या करेंगे, बैक आना है, प्ले स्टोर में आ जाइएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आपका जो सर्च बार है, यहाँ पर आना है और यहाँ पर लिखना है फाइल बाय गूगल। ये फाइल्स बाय गूगल लिखेंगे तो यहाँ पर आपके सामने आ जाएगा। इस एप्लीकेशन को आपको इंस्टॉल कर लेना है और यहाँ से अगर आप इसको इंस्टॉल कर लेते हैं, इसको यूज़ करेंगे तो इसमें आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर आप चाहते हैं कोई सी और फाइल मैनेजर को डाउनलोड करना तो वो भी आप अपनी मर्ज़ी से यहाँ से कर सकते हैं। बहुत सारे फाइल मैनेजर्स आपको देखने को मिल जाएंगे। मैं आपको दिखा देता हूँ फाइल मैनेजर लिख के, फाइल मैनेजर देख सकते हैं बहुत सारे फाइल्स मैनेजर हैं। यहाँ पर किसी को भी इंस्टॉल कर लीजिएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। उनको यूज़ करेंगे तो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। कोई फिर आपको accessdenied या फिर can't use this folder का ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा, एरर देखने को नहीं मिलेगा। बस आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till bye, take care, love you.